Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. Student, मेरा नाम आकाश। मेरे प्यारे बच्चे, जितने बच्चे 16 फरवरी को हिंदी का पेपर देने वाले हैं उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे प्यारे बच्चों, 70 में 70 नंबर की तैयारी हमारे चैनल पे कराई जा रही है और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आज की वीडियो थोड़ा सा भी मिस आप लोगों को नहीं करना है क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और आप लोगों के हिंदी के गद्यांश और पद्यांश और संस्कृत के भी गद्यांश और पद्यांश बताने वाला हूँ। ठीक है, तो देखो यहाँ से तो 20 नंबर आपके ऐसे क्लियर हो जाएंगे और 6 नंबर के गद्यांश, 6 नंबर के पद्यांश, 12 नंबर वहां से और संस्कृत के 6 नंबर गद्यांश और 6 नंबर पद्यांश। ठीक है, तो वहां से आपके 12 नंबर, तो 12 दूनी के 24 और 24 नंबर अगर इसमें आप जोड़ देते हो तो यहाँ से 44 नंबर आज की वीडियो में आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। देखो पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, जितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता रहा हूँ उसको आप अपने दिमाग में अभी से बैठा लो क्योंकि 100% मैं ये गारंटी के साथ देता हूँ, जब पेपर आप लोग दे के आओगे तो मिला लेना, यहाँ से क्वेश्चन बनना है, 100% बनना तय है। जैसे पहला प्रश्न मैं पढ़ता हूँ कि शुक्ल युग की काल अवधि है। ये तो देखिए काल अवधि से प्रश्न पूछना अनिवार्य है, इसलिए पहले मैं सबका काल अवधि ही पहले मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो शुक्ल युग की कालावधि कितनी होती है, अगर आपको मालूम होगा तो जरूर से कमेंट करके बताना, क्योंकि आप लोगों की इतना तैयारी करा रहा हूँ कि 20 में से 20 सब्जेक्ट आपका सही होना ही चाहिए। सभी बच्चे कमेंट करेंगे, मैं सबका कमेंट पढ़ूंगा। ठीक है, शुक्ल युग की कालावधि है 1850 से 1900 तक, कि 1900 से 1920 तक, 1919 से 1938 तक, कि 1938 से लेकर 1947 तक। बताइए क्या होगा राइट आंसर। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, शुक्ल युग की कालावधि ऑप्शन नंबर सी मानी जाती है, मतलब कि 1919 से लेकर 1938 तक। तो जितने बच्चे ने सी दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, इसी तरह आंसर देते चलिए आप लोग। इसके बाद दूसरा देखो क्या है, शुक्लयुत्तर युग की समय सीमा है। शुक्लयुत्तर युग की समय सीमा है 1938 से 1980 तक, तो 1850 से 1900 ईस्वी तक, कि 1900 ईस्वी से 1920 ईस्वी तक, कि 1936 से लेकर 1947 ईस्वी तक। बताओ क्या होगा राइट आंसर। तो शुक्लोत्तर युग की जो समय सीमा मानी जाती है मेरे प्यारे बच्चों, वो मानी जाती है ऑप्शन नंबर ए, 1938 से लेकर 1980 ईस्वी तक मानी जाती है शुक्लोत्तर युग की समय सीमा। ठीक है, चलिए अगर हम आगे बात कर लेते हैं तो क्वेश्चन तीसरा देख लो क्या है। तीसरा यह है कि निम्न में से रीतिकाल, देखो अब आ गया रीतिकाल, निम्न में से रीतिकाल की कालावधि मानी जाती है कितनी, सोलह सौ तिरालीस ईस्वी से अठारह सौ तिरालीस ईस्वी तक, तेरह सौ तिरालीस ईस्वी से सोलह सौ तिरालीस ईस्वी तक, कि सात सौ तिरालीस से तेरह सौ तिरालीस ईस्वी तक, कि अठारह सौ तिरालीस से आज तक। बताइए राइट आंसर क्या होगा तीसरे का। ठीक है, रीतिकाल की कालावधि पूछा तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर ये होगा सोलह सौ तिरालीस ईस्वी से लेकर अठारह सौ तिरालीस ईस्वी तक। ये सारे डेट आप याद करना। देखो अभी रीतिकाल का बताया, आगे भी शुक्ल युग का बताया था, उसके आगे मैंने शुक्ल युग का बताया था। तो जितने कालावधि है मैंने सबसे पहले कालावधि को ही चूज किया है क्योंकि ये तो प्रश्न बनना अनिवार्य है हंड्रेड परसेंट। ठीक है, अब देखो आधुनिक काल किया गया कि यहाँ पे पूछा है प्रश्न कि आधुनिक काल की समय अवधि है।
आधुनिक काल की समय अवधि कितनी मानी जाती है बताइए? 1850 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक, कि 1900 ईस्वी से 1920 तक, कि 1919 ईस्वी से 1938 तक, कि अठारह से वर्तमान तक। आधुनिक काल की कालावधि पूछ रहा था मेरे प्यारे बच्चों, जो आधुनिक काल है ना वो अठारह से लेकर अब तक जो कालावधि मानी जाती है वो आधुनिक काल की कालावधि मानी जाती है। ठीक है, चलिए आगे अगर हम बात करें प्रश्न पांचवा, तो देखो यहाँ पे आ गया प्रगतिवादी युग। देखो प्रगतिवादी युग की कालावधि है 1936 ईस्वी से उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी तक, कि 1850 ईस्वी से उन्नीस सौ ईस्वी तक, कि उन्नीस सौ तिरालीस से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी तक, कि उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ साठ ईस्वी तक। मेरे प्यारे बच्चों राइट आंसर इसका क्या होगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कि 1936 से उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी तक मानी जाती है प्रगतिवादी युग की कालावधि। ठीक है, तो चलिए जितना बच्चे अगर आंसर ये दिए होंगे बिल्कुल उनका आंसर सही है। आप लोग अपना आंसर काउंट करते रहना कि कितना क्वेश्चन आपने सही किया है। लीजिए अब आ गया प्रयोगवाद। ठीक है, क्या आ गया? प्रयोगवाद आ गया कि प्रयोगवाद युग की जो कालावधि मानी जाती है कितनी मानी जाती है? 1960 ईस्वी से उन्नीस सौ इकहत्तर तक, कि उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी तक, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी से अब तक, कि उन्नीस सौ ईस्वी से उन्नीस सौ अठारह ईस्वी तक। बताइए प्रयोगवाद युग की जो कालावधि मानी जाती है कितनी मानी जाती है? तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी तक मानी जाती है। ठीक है, तो जितने बच्चों ने बी दिया है उनका आंसर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है, वो अपना आंसर काउंट करते रहना। ठीक है, सातवां प्रश्न देखो अब आ गया द्विवेदी युग, कि द्विवेदी युग की कालावधि है। तो मेरे प्यारे बच्चों द्विवेदी युग की कालावधि कितनी मानी जाती है? अठारह सौ पचास ईस्वी से उन्नीस सौ ईस्वी तक, उन्नीस सौ ईस्वी से उन्नीस सौ अठारह तक, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी से आज तक, कि उन्नीस सौ अठारह ईस्वी से उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी तक। बताइए सातवें का राइट आंसर क्या होगा? बहुत प्यारा प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों। द्विवेदी युग की कालावधि मानी जाती है तो ऑप्शन बी उन्नीस सौ ईस्वी से उन्नीस सौ अठारह ईस्वी तक जो ये कालावधि मानी जाती है वो द्विवेदी युग की कालावधि मानी जाती है। ठीक है, चलिए तो ये सातवां प्रश्न भी क्लियर हो गया। आगे अगर हम बात करें तब आठवां प्रश्न देखेंगे, तो इसको मैं साइड करता हूँ। ये देखो आठवां प्रश्न क्या है, कह रहा है कि तीसरा सप्तक, क्या बोला है, तीसरा सप्तक कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में, कि उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में। तीसरा सप्तक जो है कब प्रकाशित हुआ, यह पूछा है प्रश्न। बहुत प्यारा प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। ऑप्शन बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये भी। चलिए प्रश्न नंबर नाइन देखिए, प्रश्न नंबर नाइन क्या है कि नई कविता की प्रमुख विशेषताएं कौन सी है। अब यहाँ से विशेषता स्टार्ट हो गया। अब जितनी भी विशेषताएं हैं सब विशेषताएं हम बताने वाले हैं आप लोगों को, क्योंकि कालावधि विशेषता है तो लिखित है क्या आने वाला है। तो नई कविता की प्रमुख विशेषताएं कौन सी है अगर मालूम है तो बताइए। पहला, बौद्धिकता की प्रधानता होगा कि अति यथार्थवादी दृष्टिकोण, कि छंद योजना में नवीनता, कि सामाजिक असमानता होगा। बताइए नाइन का राइट आंसर क्या होगा। तो देखो नई कविता को पूछा है ना कि नई कविता की प्रमुख विशेषता, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बौद्धिकता की प्रधानता होगा। ठीक है, चलिए तो जितने बच्चों ने ए दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है मेरे प्यारे बच्चों।
चलिए आगे अगर हम बात कर लें तो अगला देखो, निम्न में से छायावाद की दो प्रवृत्तियां विशेषताएं कौन सी हैं? दो बताना है, तो जब भी दो वाला आ जाएगा तो तो बहुत आसान होता है। जैसे पहला है कि मानवतावादी प्रवृत्तियां और दूसरा है कि विद्रोह एवं क्रांति की भावना, और ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों के मुक्त प्रकृति के चित्रण। तो देखिए थोड़ा सा भी दिमाग काम करेगा तो इसका आंसर दे पाओगे, क्योंकि दो प्रवृत्तियां पूछा तो हंड्रेड परसेंट सी ही होगा, क्योंकि ए तथा बी दोनों होगा, क्योंकि दो ही पूछा है हमसे। तो एक तो मानवतावादी प्रवृत्तियां होती हैं, याद कर लेना, और एक विद्रोह एवं क्रांति की भावना भी आपका छायावाद की ही प्रवृत्तियां होती हैं। देखिए प्रवृत्तियां विशेषताएं दोनों एक ही होता है, कंफ्यूज मत होइएगा कि दोनों अलग अलग नहीं होते हैं, ठीक है। चलिए आगे अगर हम बात कर लेते हैं तो देख लो प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह यह है कि निम्न में से प्रयोगवाद, ठीक है, प्रयोगवाद की दो प्रमुख विशेषताएं कौन सी हैं? तो घोर व्यक्तित्वता की यथार्थवादी दृष्टिकोण, की नारी के प्रति परिवर्तित दृष्टिकोण, की ए तथा बी दोनों, ठीक है। मेरे प्यारे बच्चों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ए तथा बी दोनों, क्योंकि यहाँ पे भी हमको ऑलरेडी पूछ रहा है कि दो प्रमुख, दो प्रमुख विशेषताएं, तो एक आपका, आपका घोर वैविकता होता है और एक आपका होता है यथार्थवादी दृष्टिकोण होता है। ये दोनों विशेषताएं प्रयोगवाद की हैं, तो आप लोग याद करना, ठीक है। और एक भी विशेषता आप लोगों को भूलना नहीं चाहिए, बता देता हूँ, ठीक है, क्योंकि सारी विशेषताएं पूछी जाएंगी। इसको साइड करता हूँ। आप देखो बारहवां प्रश्न क्या है। बारहवां प्रश्न यह है कि निम्न में से कौन सी रीतिकाल की मुख्य प्रवृत्तियां विशेषताएं हैं। निम्न में से मतलब चारों में से बताना है कि कौन सी रीतिकाल की मुख्य प्रवृत्तियां विशेषताएं हैं। पहला श्रृंगार रस की प्रधानता, दूसरा है कि काव्य में कला पक्ष की प्रधानता, तीसरा विकल्प ए तथा बी दोनों, देश प्रेम की भावना। क्या होगा राइट आंसर बताइए अगर आपको मालूम है तो। देखो ये भी आप लोग आसानी से दे पाओगे क्योंकि यहाँ पे ए तथा बी दोनों होगा, ठीक है, क्योंकि रीतिकाल की जो प्रवृत्तियां हैं वो श्रृंगार रस की प्रधानता भी होती है और काव्य में कला पक्ष की प्रधानता भी होती है, इसलिए ए तथा बी दोनों। तो जितने बच्चों ने सी दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। आगे अगर हम बात करते हैं तो प्रश्न नंबर तेरह देखो क्या है कि निम्न में से आधुनिक काल की विशेषताएं कौन सी हैं। प्रश्न यह है कि निम्न में से आधुनिक काल की विशेषताएं कौन सी हैं। ऑप्शन ए जीवन की यथार्थ की प्रधानता, की बौद्धिकता की प्रधानता, कि विकल्प ए तथा बी दोनों, की मुक्तक काव्य की प्रमुखता। तो ये भी प्रश्न बहुत सिंपल है। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता रखा था कि जब आपको ऑप्शन में ए तथा बी दोनों दिया रहे तो आंख बंद करके उसी पे क्लिक किया जाता है, क्योंकि अधिकतर निन्यानवे परसेंट क्वेश्चन में वही सही होता है, ठीक है। एक परसेंट बस आप लोगों का अलग होता है, नहीं तो निन्यानवे परसेंट में ए तथा बी दोनों ऐसे ही जो ऑप्शन बनते हैं वही सही होते हैं, क्योंकि आधुनिक काल पूछा है। आधुनिक काल की जो विशेषता होती है, एक तो जीवन की यथार्थ की प्रधानता भी होती है और बौद्धिकता की प्रधानता भी होती है, मतलब दोनों होता है, इसलिए ए तथा बी दोनों हुआ। तो जितने बच्चों ने सी दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है।
चलिए आगे अगर हम बात कर लेते हैं तो प्रश्न नंबर फोर्टीन, देखिए अर्धनारीश्वर के लेखक हैं, यह बहुत प्यारा प्रश्न है, हमेशा पूछता है। अर्धनारीश्वर के लेखक कौन है? विष्णु प्रभाकर जी हैं कि प्रेमचंद्र जी हैं कि जयशंकर प्रसाद जी हैं कि चतुरसेन शास्त्री जी हैं? ठीक है, अर्धनारीश्वर के लेखक जो है मेरे प्यारे बच्चों वो आपके विष्णु प्रभाकर जी हैं, मतलब ऑप्शन ए जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। और आगे अगर हम पंद्रहवां प्रश्न को लेकर बात करें तो पंद्रहवां प्रश्न यह है कि त्याग पत्र किस विधा की रचना है? जीवनी विधा की है कि उपन्यास विधा की है कि नाटक की निबंध? प्रश्न क्या है? त्याग पत्र और किस विधा की रचना ये पूछ रहा है, तो ये उपन्यास विधा की रचना है, मतलब बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों ये पंद्रहवां प्रश्न था, ये भी क्लियर हो गया ना। देखो सोलहवां प्रश्न देखो क्या है, उपन्यास भूले बिसरे चित्र के लेखक हैं, ठीक है, तो उपन्यास भूले बिसरे चित्र के लेखक कौन है? प्रेमचंद्र जी हैं कि भगवती चरण वर्मा जी हैं कि यशपाल हैं कि आपके डी जो है वृंदावन लाल वर्मा जी हैं? ठीक है, इसका राइट आंसर होगा option number B, Bhagwati Charan Verma ji हैं। ठीक है, उपन्यास भूले बिसरे चित्र के लेखक हैं कौन? भगवती चरण वर्मा जी हैं। आगे अगर हम बात करें तो प्रश्न नंबर सत्रह देख लो, ध्रुव स्वामिनी क्या है? ध्रुव स्वामिनी नाटक के जो लेखक हैं कौन है? हरिकृष्ण प्रेमी हैं कि जयशंकर प्रसाद जी हैं कि विष्णु प्रभाकर जी हैं कि धर्मवीर भारती जी हैं? ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक पूछ रहा है मेरे प्यारे बच्चों, तो ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक वो आपके जयशंकर प्रसाद जी हैं। याद होना चाहिए, प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत पॉपुलर प्रश्न है। ठीक है, चलिए आगे अगर हम बात कर लेते हैं तो प्रश्न नंबर अट्ठारह देखिए, प्रश्न नंबर अट्ठारह यह है कि ललित ललाम, देखो क्या है, ललित ललाम के रचयिता हैं कौन है? पद्माकर हैं, मतिराम हैं कि भूषण हैं कि बिहारी जी हैं? बताइए। ललित ललाम के रचयिता पूछ रहा है ना, तो ललित ललाम के रचयिता कौन? इन चार ऑप्शन में से अगर आपको मालूम है तो जल्दी से कमेंट कीजिए और मैं तो आपको आंसर बताता हूँ कि मतिराम है। ठीक है, तो जितने बच्चों ने बी दिया है उनका आंसर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। ठीक है, चलिए ये भी प्रश्न हो गया। उन्नीसवां प्रश्न देखिए कितना प्यारा प्रश्न है कि छत्रसाल दशक क्या है? छत्रसाल दशक के जो रचनाकार हैं कौन है? बिहारी जी हैं, जगनीक हैं कि नरोत्तम दास हैं कि भूषण जी हैं? छत्रसाल दशक के यहाँ पे रचनाकार पूछ रहा है, तो छत्रसाल दशक के रचनाकार वो भूषण जी हैं। तो जितने बच्चे अगर ऑप्शन डी पे क्लिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। आगे अगर हम बात कर लेते हैं लास्ट प्रश्न बीसवां, इसके बाद हम लोग गद्यांश पद्यांश देखेंगे। ठीक है, देखो कलम का सिपाही के लेखक हैं, कलम का सिपाही के लेखक कौन है? अमृत राय हैं कि गुलाब राय हैं कि मुंशी इंसाल्लाह खां हैं कि वैद्यनाथ मिश्र हैं? तो कलम का सिपाही के लेखक मेरे प्यारे बच्चों, ये तो लास्ट प्रश्न है, सबका आंसर सही आना चाहिए, तो हैं आपके कौन? अमृत राय। कौन है? अमृत राय। तो देखिए मेरे प्यारे बच्चों, अभी 20 प्रश्न हमने ऑब्जेक्टिव बता दिया। अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि गद्यांश और पद्यांश कैसे सॉल्व करते हैं, क्या उसका अच्छा तरीका होता है, और जो मैं गद्यांश पद्यांश बताने वाला हूँ उसको अच्छे तरीके से नोट कर लेना और उसको याद कर लेना। इसके बाद हम लोग संस्कृत के भी देखेंगे। ठीक है, चलिए देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थी, जो इसमें से पहला आप लोगों का ये गद्यांश है, कौन क्या है, गद्यांश है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लेना। अभी मैं अभी तैयार कर देता हूँ। देखिए गद्यांश को रट्टा नहीं मारा जाता है, गद्यांश अभी आपके सामने पढ़ूंगा, आप व्याख्या कैसा बताऊंगा, उसको कहानी जैसे याद किया जाता है, कहानी नुमा याद कर लेंगे ना तो सब क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं कि सबके नीचे अंडरलाइन किया गया है, सबके नीचे, लेकिन यहाँ पे दो भाग पे बांटा गया है। एक यहाँ पे ये प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या है, फिर यहाँ से आपका स्टार्ट होता है दूसरा रेखांकित अंश की व्याख्या। लेकिन एग्जाम में क्या होता है कि पूरा नहीं देगा, एग्जाम में या तो पहला रेखांकित अंश की व्याख्या दे देता है, या तो इसको नहीं देगा तो आपको द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या दे देगा। तो दोनों में से दोनों देता है, याद रखना, कभी यह दे देता है तो कभी यह दे देता है। तो पूरी लाइन का अगर व्याख्या मालूम रहेगा तभी आप कर पाओगे। ये नहीं कि मैं ऊपर वाला बता दिया और एग्जाम में नीचे वाला आ गया तो खुद तो व्याख्या कर लिए ना, नहीं हो पाएगा। इसीलिए मैं पूरा आपको बता रहा हूँ कि दोनों रेखांकित अंश की व्याख्या बता रहा हूँ कि दोनों क्लियर हो जाए। एग्जाम में पहला देखा तभी कर लोगे, दूसरा देखा तभी कर लोगे। तो देखो पहला क्या है, मतलब ये पूरा गद्यांश को पढ़ता हूँ, नोट कर लेना कि कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। ये केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बहू के साथ समान होगी जो उसे निरंतर उन्नति को उठाती जाएगी। तो ये आपको लिखा लिखा मिलेगा और इसी के नीचे प्रश्न दिया होता है जिसका हमें उत्तर देना होता है, ठीक है। देखिए प्रश्न क्या क्या पूछा है नीचे इसके, तो देखिए प्रश्न इसके नीचे ये पूछा है, पहला प्रश्न तो हमसे ये पूछ लिया है कि प्रस्तुत अवतरण के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। देखिए पाठ और लेखक का नाम मतलब होता है कि जिसमें पाठ और लेखक का नाम होता है उसे हम संदर्भ कहते हैं। तो पहले तो संदर्भ लिखने के लिए बोला है, फिर दूसरा बोला है कि रेखांकित अंशों की व्याख्या, मतलब जिसके नीचे इतना अंडरलाइन किया गया उसका रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। और सब में तीन प्रश्न दिया है। पहला प्रश्न यह है कि जो युवा पुरुष की संगति के बारे में क्या कहा गया है, पहली बात। दूसरा कहा गया कि अच्छी संगति से होने वाले लाभों को उदाहरण देकर समझाए कि, ठीक है, ये अच्छी संगति से क्या लाभ होते हैं उदाहरण देकर समझाना है। और तीसरा उसमें पूछा है कि कुसंग का क्या प्रभाव होता है। ये तीनों प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, और ये प्रश्न तो इतना इंपॉर्टेंट है कि हर साल आता है तो इस बार भी आएगा, इसको कोई रोक नहीं सकता। एक साल से नहीं ना आ रहा है, यह लगातार आ रहा है, ठीक है, पांच सालों से, ठीक है, लगातार ये सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं लगातार। आप देख सकते हो पेपर उठाकर प्रीवियस ईयर देख सकते हो। हम लोग तो डेली पढ़ाते हैं, हम लोग को मालूम है कि कौन सा आएगा कौन सा नहीं आएगा, ठीक है, इतना कंफर्म है हम लोग, बस आपको तैयार करना है। देखो तो सबसे पहले तो हम लोग पहला प्रश्न देखते हैं आ वाला, क्योंकि प्रस्तुत अवतरण में पाठ और लेखक का नाम लिखिए, इसका मतलब होता है संदर्भ, ठीक है, कि ये जो आपका पद्यांश है ये कौन से चैप्टर से लिया गया है और इसके लेखक कौन से हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं संदर्भ। तो पहले हम लोग संदर्भ लिख लेते हैं। तो देखो सबसे पहले आ गया संदर्भ, इसको मैं थोड़ा साइड करता हूँ, पहले यहाँ पे बता देता हूँ। देखो संदर्भ में हम लोग हेडिंग डालोगे संदर्भ, लिखोगे कैसे कि प्रस्तुत गद्यावतरण, क्योंकि गद्यांश है तो गद्य अवतरण होगा, पद्यांश रहता था पद अवतरण होता, तो प्रस्तुत गद्य अवतरण आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित एवं हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित मित्रता नामक निबंध से अवतरित है। मतलब हिंदी गद्यखंड से लिया गया है और मित्रता नामक निबंध से अवतरित है और इसके जो लेखक है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। देखो मित्रता चैप्टर से लिया रहेगा ना तो मित्रता की जरूर बात होगी और यहाँ पे मित्रता की बात हो भी रही है, क्योंकि आपको तुरंत पढ़ेंगे तो मालूम चल जाएगा कि कुसंग का जोर सबसे भयानक होता है। ये केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। ठीक है, तो देखिए ये मित्रता चैप्टर से लिया गया है। जब इसको आप पढ़ोगे तो भावार्थ आपको निकल के समझ में आ जाएगा कि हाँ भाई मित्रता के बारे में ही कुछ सारांश निकल रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो ये आपका संदर्भ था, संदर्भ क्लियर हो गया ना, कौन कौन लिखे हैं तो भाई आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, मित्रता से लिया गया है बस। तो ये आप लोगों का बस यही होता है आप लोगों का संदर्भ, क्योंकि उसी में ना पाठ और लेखक का नाम लिखा जाता है। फिर दूसरा वाला रेखांकित अंशों की व्याख्या, तो देखिए रेखांकित अंश दो हैं। पहले तो हम लोग यहाँ से यहाँ तक बस इतना करेंगे, प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या बस इतना तक, कहाँ तक कि कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, ये केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है, बस इसे बोलते हैं प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या। तो पहले इतना देखेंगे, ठीक है। चलिए तो इसको साइड में करता हूँ और देखो आंसर में लिखेंगे, पहले यहाँ दिया है कि प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या, जितना मैं पढ़ा हूँ उसका व्याख्या मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर होगा कि शुक्ल जी कहते हैं कि बुरी संगति जो है घातक बुखार के समान हानिकारक होती है। मतलब शुक्ल जी ये कह रहे हैं कि जैसे बुरी संगति जो होती है, जैसे घातक बुखार हमारे लिए हानिकारक होता है, उसी तरह बुरी संगति भी हमारे लिए घातक बुखार के समान ही होता है। जिस तरह देखिए आगे बोल रहा है कि जिस तरह कोई व्यक्ति यदि भयानक ज्वर से ग्रसित हो तो वह ज्वर उसके शरीर को स्वस्थ और नष्ट कर देता है तथा कभी-कभी प्राण भी ले लेता है, उसी प्रकार बुरी संगति हमारी नैतिकता, सदाचार, मन तथा बुद्धि को भी नष्ट कर देती है। मतलब कहने का अर्थ यह है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ये कह रहे हैं कि जैसे कोई घातक बुखार अगर हो गया, ठीक है, तो बहुत तगड़ा बुखार हो गया तो आपके शरीर को नष्ट कर देगा, आपको स्वास्थ्य को खराब कर देगा, कभी-कभी तो प्राण भी ले लेता है। उसी तरह वो बता रहे हैं कि बुरी संगति अगर आपकी मित्रता किसी बुरी लोगों से हो गया तो मतलब वो आपके पूरे नैतिकता जो सदाचार आपका मन है, आपका बुद्धि है, उसको नष्ट कर देता है। बस यही तो कह रहे हैं, यही प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या है। अब हम द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे। द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या कहाँ से आती है, तो यहाँ से, यहाँ से शुरू होता है मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान देना कि किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बहू के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। अब यही द्वितीय द्वितीय अंश के रेखांकित अंश, ठीक है, जिसके नीचे अंडरलाइन किया गया है। अब इसी का व्याख्या हमको करना है। तो देखो कैसे करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, बहुत सिंपल है, ठीक है। देखिए कहानी जैसा याद करोगे ना तो क्लियर हो जाएगा, अब रट्टा मारोगे तो नहीं होगा। तो इसमें कहानी ही नहीं है कि और क्या है, मित्रता के बारे में दिया गया है। जैसे द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग डालोगे लिखोगे इसमें कि मानव जीवन में युवा अवस्था जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है।
कुसंगति किसी युवा मनुष्य की सारी प्रकृति को उसी तरह रोक लेती है जिस तरह पैर में बंधा हुआ भारी पत्थर किसी व्यक्ति को आगे नहीं बढ़ने देता है, वरना प्राय उसे गिरा भी देता है। मतलब कहने का ये मतलब है कि कह रहे हैं कि कुसंगति, कुसंगति मतलब होता है कि बुरा संगत, कह रहा है कि बुरा संगत मनुष्य को आगे नहीं बढ़ने देता है। जिस प्रकार अगर किसी मनुष्य के पैर में अगर भारी पत्थर बांध दिया जाए तो भारी पत्थर उस व्यक्ति को आगे नहीं बढ़ने देता है, उसी प्रकार अगर आपकी बुरी संगति है तो वो बुरी संगति आपको आगे बढ़ने नहीं देगा, ठीक है, वही कह रहा है। इसी प्रकार कुसंगति में जो लिप्त मनुष्य का पतन होने लगता है। इसी प्रकार जो कुसंगति का अगर साथ आप लेते हैं, किसी बुरे व्यक्ति के साथ रहते हैं, तो उसमें आपका धीरे-धीरे पतन होने लगता है, मतलब आपका बुद्धि का क्षय होने लगता है। और देखिए लिखा है, और वह दिन प्रतिदिन लिखेंगे, और वह दिन प्रतिदिन पतन के मार्ग पर अग्रसर होता रहता है, तो वही चीज लिखा है। इसके विपरीत अगर इसके उल्टा बात करें, अगर अच्छी संगति अगर किसी की मिल जाए तो तब क्या होगा, तो कह रहा है उसके विपरीत अगर अच्छी संगति हमारे लिए एक ऐसी दृढ़ बाहु, मतलब बाहु मतलब होता है बाह, अर्थात सहारा होती है, मतलब बाह के अनुसार सहारा होती है जो हमें गिरने नहीं देती है, ठीक है, मतलब हाथ पकड़ के हमेशा रखी रहेगी, गिरने नहीं देगी। इसका कहने का मतलब ये है। अपितु उन्नति के पथ पर, उन्नति के पथ पर मतलब कि आगे के पथ पर निरंतर आगे बढ़ाती है, जो हमें गिरने नहीं देती है और जीवन को शुद्ध सा-, सात्विक और उन्नत बनाती है। ये आपका द्वितीय अंश की रेखांकित व्याख्या, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या भी हमने अच्छे तरीके से कर दिया। अब देखिए नीचे जो प्रश्न दिया होता है उसको आप देखना है, क्योंकि वो भी आप लोगों के दो नंबर के प्रश्न आते हैं, जो नीचे प्रश्न नहीं दिए थे, प्रश्न दिया था ना नीचे, मैं पढ़ के दिखाता हूँ आप लोगों को, एक प्रश्न छूटेगा नहीं आप लोगों का। जैसे स में तीन प्रश्न दिया है, जैसे स में पहला प्रश्न है कि युवा पुरुष की संगति के बारे में क्या कहा गया है, ठीक है। तो चलिए मैं बताता हूँ कि युवा पुरुष की संगति में क्या कहा गया है। तो देखो स का पहला यही है ना, तो लिखोगे कि देखिए युवा पुरुष की बुरी संगति उसे अवनति के गड्ढे में प्रतिदिन गिराती जाएगी और यदि अच्छी होगी तो उसे निरंतर उन्नति की ओर अग्रसर करेगी, यही कहा गया है। बस आप लोगों की इतनी छोटी लाइन आप लोगों की याद रखनी है, याद क्या रखनी है तो याद ही हो गया होगा आप लोगों को। और दूसरा है कि अच्छी संगति से होने वाले लाभों को उदाहरण देकर समझाइए। तो चलिए देखते हैं, दूसरा का आंसर यहाँ पे लिखा गया है कि अच्छी संगति जो होता है ना, सहारा देने वाली बाह के समान होती है, जो व्यक्ति की जीवन रक्षा और उसे उन्नति की ओर ले जाने वाली होती है, ठीक है। चलिए और तीसरा भी प्रश्न देख लेते हैं, कुसंग का क्या प्रभाव होता है। तो ये भी बहुत सिंपल है कि देखिए कुसंग का जो प्रभाव बहुत भयानक होता है और यह मनुष्य की क्या करता है, नैतिकता और अच्छे आचरण को नष्ट कर देता है। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो वह उसकी बुद्धि का भी क्या करता है, क्षय करता रहता है, ठीक है। तो यह आप लोगों का पहला जो गद्यांश जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों, तैयार हुआ, ठीक है। इसको एकदम अच्छे से तैयार कर लेना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो दूसरा हम लोग गद्यांश देखते हैं, मात्र दो ही गद्यांश आपको बताऊंगा जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
चलिए मेरे प्यारे बच्चों देखो दूसरा यह है, क्या है, इसको एकदम अच्छे से तैयार करना मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। एकदम थोड़ा सा भी मजाक मत करना, बहुत सीरियस रहना। ये सारे प्रश्न आएंगे छह छह बारह नंबर तो ऐसे ही क्लियर हो जाएगा गद्यांश और पद्यांश से, ठीक है। देखो क्या है कि हे भगवान तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख न मिलेगी? क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर न बचा रह जाएगा और जो ब्राह्मण को दो मुट्ठी अन्न दे सके? और यह असंभव है, फेर दीजिए पिताजी, मैं कांप रही हूँ और इसकी चमक आंखों को अंधा बना रही है। देखिए इसमें भी दो रेखांकित अंश की व्याख्या पूछता है, या तो ऊपर वाला दे देता है या तो ये नीचे वाला दे देता है, ठीक है, दोनों में से दे देता है, कोई भी दे सकता है, इसलिए हमने दोनों उठा लिया है कि दोनों में से कोई दे देगा उसका आप व्याख्या कर सको अच्छे से, ठीक है। अब देखो इसके नीचे भी प्रश्न भाई दिया होगा, जैसे पहला के नीचे दिया था, जैसे हम पहला दिया है यहाँ पे कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। संदर्भ में क्या होता है, पाठ का नाम लिखा जाता है, लेखक का नाम लिखा जाता है, और दूसरा है कि रेखांकित अंशों की व्याख्या, तो जिसके नीचे अंडरलाइन किया गया उसका व्याख्या कर देंगे हम लोग। इसके बाद स में दो प्रश्न, उसमें तीन दिया था, इसमें दो ही प्रश्न है। क्या है, पहला है कि अपने पिता का कौन सा कृत्य ममता को परम पिता की इच्छा के विरुद्ध लगा, और दूसरा है कि गद्यांश में किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है। तो चलो हम लोग ध्यान ध्यान से पहला प्रश्न यहाँ पे करते हैं। पहले तो हम लोग इसका संदर्भ लिखेंगे कि ये जो आप लोगों का गद्यांश दिखाई दे रहा है इसका संदर्भ क्या होगा, मतलब संदर्भ मतलब किस पाठ से लिया गया है और इसके लेखक कौन है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम इसका संदर्भ उठाते हैं। देखिए कैसे लिखेंगे, सिंपल है कि प्रस्तुत गद्य अवतरण हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित देखिए ममता नामक कहानी से उद्धृत है। किससे? ममता नामक कहानी से उद्धृत है। और इसके लेखक जो है छायावादी युग के प्रवर्तक श्री जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो ममता कहानी के लेखक कौन है? श्री जयशंकर प्रसाद जी। और एक और बताऊं आप लोगों को टिक इसके याद करने का कि ममता नामक कैसे आप जानो कि ममता नामक कहानी से लिया गया है। उसके नीचे प्रश्न में ही देख लो कि दिया है यहाँ पे कि अपने पिता के कौन सा कृत्य ममता को, देखिए हिंट दिया ना कि ममता को परम पिता की इच्छा के विरुद्ध लगा, तो यहीं से आप जान जाओगे कि ममता, ममता चैप्टर से लिया गया है। बस इसके लेखक याद करना है कि जयशंकर प्रसाद जी हैं, बस। चलिए तो याद हो गया ना आप लोगों का संदर्भ लिखना। चलो अब है कि रेखांकित अंशों की व्याख्या। देखो दो रेखांकित अंश की व्याख्या है, पहले तो हम प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे, इसके बाद द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या। तो चलो पहले हम लोग प्रथम मतलब हे भगवान तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, यहाँ तक करेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या लिखेंगे इसमें कि लेखक जयशंकर प्रसाद का कहना है कि जब ममता ने सोने के आभूषणों से भरा हुआ थाल देखा तब वह हतप्रभ हो गई और वह आश्चर्य प्रकट करती हुई अपने पिता से कहती हैं कि आप विपत्ति के लिए इतने धन का संग्रह क्यों कर रहे हैं, भगवान की इच्छा के विरुद्ध आपने यह बहुत बड़ा दुस्साहस किया है, ठीक है।
मतलब कि जो उनके पिता घूस के रूप में थाल लिए थे सोने के, उनको देख वो घबरा गई हैं और कह रही हैं कि आपने जो ये काम किया है वो भगवान की इच्छा के विरुद्ध है, ठीक है, और आपने इतना बड़ा दुस्साहस क्यों किया पिताजी, ठीक है, यही व्याख्या में दर्शाया जा रहा है बस। इसके बाद देखिए द्वितीय रेखांकित अंश क्या मतलब यहाँ तक फेर दीजिए पिताजी मैं कांप रही हूँ और इसकी चमक आंखों को अंधा बना रही है। अब इसकी व्याख्या देखेंगे तो हेडिंग हम लोग डालेंगे द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या, ठीक है, और इसमें लिखेंगे कि थाल में रखे हुए सुवर्ण मतलब सोने के सिक्के जो कि ममता के पिता ने शेरशाह से उत्कोच मतलब घूस के रूप में स्वीकार किए थे, उनकी चमक जो है ममता की आंखों को अंधा बना रही है। और ममता का मानना था कि विधर्मियों से लिया गया घूस का धन जो है विपत्ति का साधक होता है, ठीक है, मतलब उन्होंने कहा कि अगर आप विधर्मियों से किसी से आप घूस ले रहे हो तो और वो जो धन होता है वो विपत्ति का साधक होता है, मतलब कि अगर वो धन से आप अच्छे से नहीं रह पाओगे, आपके आ, मतलब कि जीवन में विपत्ति आती ही रहेंगी अगर घूस के रूप में कोई आप धन ले रहे हो तो, ठीक है। तो ये कहना चाह रहा है, तो ये भी हो गया। अब इसके नीचे बस यही दो प्रश्न बचा है कि स वाला पहला है कि अपने पिता का कौन सा कृत्य ममता को परम पिता की इच्छा के विरुद्ध लगा, तो हम लोग इसका आंसर लिखेंगे। देखिए स का पहला कि अपने पिता के द्वारा शेरशाह से उत्कोच घूस के रूप में लिए गए सुवर्ण सोने के सिक्के ममता को परम पिता की इच्छा के विरुद्ध लगा, बस। और दूसरा है कि गद्यांश में किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे कि प्रस्तुत गद्यांश में ममता के पिता द्वारा विधर्मी शेरशाह से घूस लेने के कार्य को ममता ने भगवान की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है, बस। अब ये कंप्लीट रूप से आप लोगों का यह जो गद्यांश है तैयार हो गया कंप्लीट रूप से, ये दोनों तैयार होना चाहिए, बता देता हूँ, ठीक है। अब मैं आप लोगों को कराने वाला हूँ पद्यांश, जो कि दो कराऊंगा बस, मात्र दो, और उससे छह नंबर क्लियर हो जाएगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अब देखो पद्यांश। अब यह पद्यांश आप लोग किसी कीमत पर नोट कर लेना, जो कि इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं तो बता ही सकता हूँ और आपसे अपने मुंह से यही कह सकता हूँ कि इंपॉर्टेंट मानना तो आप लोगों को है। जब पेपर देने जाओगे तो आपको सब क्लियर हो जाएगा, समझ में आ जाएगा कि सर ने क्या बताया, ठीक है। देखो क्या है कि सुनी सुंदर बैन सुधारस साने, सयानी है जानकी जानी भली, तिरछे करी नैन दे सैन तिन्हें समुझाई, कछु मुस्काई चली, तुलसी ते ही अवसर सोहे सबे अवलोकती लोचन लाहू अली, अनुराग तड़ाग में भानु उदय बिगसी मनोमंजुल कंज कली। बहुत इंपॉर्टेंट है पद्यांश मेरे प्यारे विद्यार्थी, लगातार हर साल यह प्रश्न आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसके नीचे प्रश्न बस एक ही करना होता है कि प्रस्तुत पद्यांश की ससंदर्भ हिंदी की व्याख्या कीजिए। देखिए ससंदर्भ मतलब ये होता है कि संदर्भ भी लिखिए, प्रसंग भी लिखिए और इसके बाद इसका व्याख्या कीजिए, बस यही तीन चीज करना होता है। तो चलिए सबसे पहले ये जो पद्यांश आपको दिख रहा है इसका हम संदर्भ लिखेंगे। तो देखो संदर्भ में हम लोग लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश जो है गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित कवितावली से हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित वन पथ शीर्षक कविता से अवतरित है। बस ठीक है, बस इतना ही आप लोगों को याद करना है कि गोस्वामी तुलसीदास द्वारा यह रचित कवितावली से लिया गया है और हिंदी के काव्यखंड में संकलित कौन से शीर्षक से, वनपथ शीर्षक कविता से क्या है, अवतरित है। इसके बाद प्रसंग लिखेंगे। प्रसंग का मतलब ये चीज होता है कि ये पूरे के पूरे पद्यांश में किस चीज के बारे में बात किया गया होता है, इसी को बोलते हैं प्रसंग। देखो प्रसंग हेडिंग डालो लिखोगे कि इन पंक्तियों में ग्राम वधुओं के प्रश्न का, ग्राम वधु मतलब ग्राम गांव की जो लड़कियां हैं उनके प्रश्न पर उत्तर देते हुए सीता जी अपने हाव भाव से ही राम के विषय में सब कुछ बता देती हैं। ठीक है, तो इस पूरे पद्यांश में यही बात होगी। अब इसका हम लोग लास्ट में व्याख्या देखेंगे। ठीक है, अब देखिए इसका व्याख्या क्या है। तो व्याख्या हम लोग लिखेंगे, बहुत सिंपल, बहुत अच्छा मजेदार ये व्याख्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लिखेंगे कि ग्राम वधुओं ने राम के विषय में सीता जी से पूछा, मतलब गांव की लड़कियां जो थी वो राम के विषय में सीता जी से पूछती हैं कि ये जो सावले और सुंदर रूप वाले तुम्हारे क्या लगते हैं। तो ग्राम वधुओं के अमृत जैसे मधुर वचनों को सुनकर चतुर सीता जी उनके मनोभाव को समझ गई कि वो पूछना क्या चाह रही हैं लोग। सीता जी ने उनके प्रश्न का उत्तर जो है अपनी मुस्कुराहट तथा संकेत भरी दृष्टि से ही दे दिया और उन्हें मुख से कुछ बोलने की आवश्यकता ही नहीं पड़ी। मतलब सीता जी वो समझ गई कि पूछना क्या चाहते हैं, तो वो अपने आ, मतलब कि हाव भाव से ही उत्तर दे दिया, मतलब बोलने की कोई जरूरत ही नहीं पड़ी, मतलब अपनी मुस्कुराहट और संकेत भरी दृष्टि से ही अपना सारा उत्तर दे दिया। फिर लिखोगे आगे कि उन्होंने, फिर लिखोगे कि उन्होंने स्त्रियोचित लज्जा के कारण, मतलब कि स्त्री के लज्जा के कारण यह केवल संकेत से ही राम के विषय में यह समझा दिया कि ये मेरे पति हैं। ठीक है, तुलसीदास जी कहते हैं कि सीता जी के जो संकेत को समझकर सभी सखियां राम के सौंदर्य को एकाटक देखती हुई अपने नेत्रों का लाभ प्राप्त करने लगी। जब सीता जी कहना क्या चाह रही थी, सारी सखियां समझ गई कि हाँ इनके पति ही हैं। तो समझने के बाद जो सभी सखियां हैं वो राम के सौंदर्य मतलब उनके सुंदर मुकुट को देखकर एकाएक देखती ही रह गई और अपने नेत्रों का लाभ प्राप्त करने लगी। उस समय ऐसा प्रतीत हो रहा था कि मानो प्रेम के सरोवर में राम रूपी सूर्य का उदय हो गया हो। ठीक है, मतलब उस समय ऐसा लग रहा था कि सूर्य के उदय होने में लग रहा है कि राम का ही चेहरा हो। ठीक है, इसका कहने का मतलब यही है। ठीक है, कि सूर्य का उदय हो गया हो और ग्राम वधुओं के नेत्र रूपी कमल के सुंदर कलियां खिल गई हों और उनके देखने से ऐसा लग रहा है कि गांव की जो लड़कियां हैं उनके नेत्र जो हैं कमल के जैसे सुंदर की कलियां, जैसे कमल की कलियां खिल जाती हैं उसी तरह उनकी आंखों की कलियां खिल गई हों उनको देखने के बाद। ठीक है, तो आई होप क्लियर हो गया। बस यही है, पहला आप लोगों का पद्यांश क्लियर हो गया। देखिए इतना सिंपल सिंपल है, याद कर लेंगे। दूसरा जो बता रहा हूँ उसको नोट कीजिए, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, वो है मेरे प्यारे बच्चों यह, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बता रहा हूँ, जो आपको लिख दिया वो गारंटी है कि हंड्रेड परसेंट आएगा, उसको दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती, इस बात की गारंटी मैं लेता हूँ। ठीक है, देख लो क्या है कि सच्चा प्रेम वही है जिसकी तृप्ति आत्म बलि पर हो निर्भर, त्याग बिना निष्प्राण प्रेम है, करो प्रेम पर प्राण निछावर। देश प्रेम वह पुण्य क्षेत्र है, अमल असीम त्याग से विकसित, आत्मा के विकास से जिसमें मनुष्यता होती है विकसित। ये भी प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और सिंपल भी है, कैसे याद करोगे ट्रिक से देखो। पहले संदर्भ लिखो, संदर्भ तो ऐसे ही याद हो जाएगा, कैसे बता रहा हूँ देखो। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित राम, राम नरेश त्रिपाठी जी लिखे हैं इसको। राम नरेश त्रिपाठी द्वारा रचित स्वदेश प्रेम, क्योंकि स्वदेश प्रेम की बात ही इसमें हुई है, तो स्वदेश प्रेम शीर्षक से अवतरित है और यह कविता जो है त्रिपाठी जी के काव्य संग्रह स्वप्न से ली गई है। जो उनके काव्य संग्रह थी उसमें से स्वप्न से ली गई है कविता, ठीक है। तो यही संदर्भ में आप लोगों को पूरा लिखना है। इसके बाद प्रसंग, प्रसंग का मतलब तो समझा ही दिया हूं आप लोगों को क्या होता है। तो प्रसंग लिखोगे कि कवि ने त्याग और बलिदान को ही सच्चे देश प्रेम के लिए आवश्यक माना है। कवि ने त्याग और बलिदान को ही सच्चे देश प्रेम के लिए आवश्यक माना है। तो चलिए देखते हैं कि इस पूरे के पूरे व्याख्या क्या है इस पूरे पूरे पद्यांश का। तो देखिए लिखना स्टार्ट करेंगे यहाँ से व्याख्या हेडिंग डाल के कि कवि कहता है कि सच्चा प्रेम वही है जिसमें आत्मत्याग की भावना होती है। मतलब कह रहा है कि सच्चा प्रेम वही होती है, चाहे देश के प्रति चाहे किसी के भी प्रति आप प्रेम कर रहे हो। तो हालांकि यहाँ देश के प्रति बता रहा है कि देश के प्रति अगर प्रेम कर रहे हो और सच्चा प्रेम वही होगा जिसमें आत्मत्याग की भावना हो, जिसमें आप आत्मत्याग कर सकते हो। अर्थात उसके कहने का मतलब यह है कि आत्मत्याग पर ही सच्चा प्रेम निर्भर होता है। सच्चे प्रेम के लिए यदि हमें अपने प्राणों को भी न्यौछावर करना पड़े तो पीछे नहीं हटना चाहिए। बिना त्याग के, बिना त्याग के प्रेम जो है प्राणहीन या मृत होता है, ठीक है। त्याग से ही प्रेम में प्राणों का क्या होता है, संचार होता है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों याद रखना, इन सारे भावनाओं को समझो, बस यही आप लोगों को अपने तरीके से लिखना है। अतः सच्चे प्रेम के लिए जो होता है ना, प्राणों का बलिदान करने को भी सदैव प्रस्तुत रहना चाहिए। अगर सच्चे प्रेम करते हो तो हमेशा प्राणों के लिए बलिदान करने के लिए तत्पर रहोगे, ठीक है, पीछे नहीं हटोगे देश के लिए। देश प्रेम वह पवित्र भावना है जो निर्मल और सीमा रहित त्याग से सुशोभित होती है और देश के प्रेम की जो भावना से ही मनुष्य की आत्मा विकसित होती है और आत्मा के विकास से अगर हम बात करें तो मनुष्य का विकास होता है। और अतः देश प्रेम से जो आत्मा का विकास और आत्मा के विकास से मनुष्यता का विकास करना चाहिए। तो यही आप लोगों का भाई व्याख्या है। इतना सिंपल सिंपल है, तो रटना थोड़ी है, अपने दिमाग से इसको कहानी से जैसा याद करना है और यही कहानी प्रस्तुत कर देना अपने पेपर में और नंबर पूरे मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से भी क्लियर आप लोगों को हो गया। तो दो गद्यांश दो पद्यांश बता दिया। संस्कृत का पद्यांश बताने वाला हूँ, जिसे संस्कृत का श्लोक भी कहा जाता है, तो श्लोक को ही पद्यांश बोलते हैं और ये बहुत छोटा छोटा होता है, लेकिन पांच नंबर देके जाएगा, ठीक है। तो अभी रुके रहिए, मैं टोटल आपको बताने वाला हूँ, इतने इंपॉर्टेंट ना कि एक नंबर नहीं जाएगा यहाँ से, इतना लिखित बता रहा हूँ। तो चलिए उसको देखिए।
देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये आपके संस्कृत के श्लोक हैं जिसे हम पद्यांश भी बोलते हैं। बहुत छोटा होता है, 5 नंबर तक जाएगा, 5 नंबर का इस बार आएगा आप लोगों को। देखो पहला है इसमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि सर्वे भवन्ति सुखिनम सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिद दुख भाग भवेत्। देखिए बस इसका संदर्भ और हिंदी में अनुवाद करना होता है। जैसे संदर्भ में लिखोगे कि प्रस्तुत श्लोक जो है हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है और इसमें सभी कल्याण की कामना की गई है। बस यह संदर्भ और अनुवाद तो बहुत छोटा होता है। जैसे सर्वे भवन्ति सुखिनम सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिद दुख भाग भवेत्। इसका मतलब सिर्फ सिंपल होता है कि सभी सुखी हों, सर्वे भवन्ति सुखिनम मतलब होता है सभी सुखी हों, और सर्वे सन्तु निरामया मतलब कि सभी रोग रहित हो, मतलब किसी को रोग न हो, ठीक है। और सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिद दुख भाग भवेत्, इसका मतलब होता है कि सब कल्याण को देखो, मतलब सबका कल्याण हो और कोई भी दुख ना हो, मतलब कोई भी दुख का भागी ना हो, किसी को दुख ना हो। बस इतना, बस यही दो लाइन से आपको 5 नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है। इस बार 5 नंबर क्या आएगा तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों समझ लीजिए कितना इंपॉर्टेंट है। पहला हो गया, ये दूसरा देखो जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, जो जो बता रहा हूँ ना, एक प्रश्न इधर नहीं जाएगा, सारे प्रश्न आपको मिलेंगे। देखो दूसरा है कि बंधनम मरणम वापि जयो वापि पराजयः उभयत्र समो वीरः वीर भावो ही वीरता, ठीक है। तो इसमें देखो यह जो आप लोगों का संस्कृत का श्लोक है, इसका संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में संकलित वीरः वीरण पूज्यते नामक पाठ से अवतरित है और इस श्लोक में वीरता के विषय में बताया गया है, ठीक है। अब देखिए इसका हिंदी में अनुवाद देख लेते हैं, सिंपल बस खत्म हो जाएगा। जैसे यह है कि बंधन हो अथवा मरण हो, जीत हो या हार हो, दोनों ही अवस्थाओं में वीर समान रहता है और वीर को ही हम क्या कहते हैं, वीरता कहते हैं, ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। तो देखिए बहुत छोटा छोटा है, क्लियर हो गया। तो दूसरा भी हो गया, इसका मैं एक और बता देता हूँ, यह जो कि इंपॉर्टेंट तीन ही बताऊंगा इसका, ठीक है। देखो मानो हित्वा प्रियो भवति क्रोध हित्वा न सोचती काम काम हित्वा वर्तमान भवति लोभ हित्वा न भवेत, ठीक है। देखो इसका संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत श्लोक जो है हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत जीवन सूत्राणी नामक पाठ से अवतरित है, ठीक है। बस जीवन सूत्राणी पाठ से अवतरित है। और इसका अगर हिंदी में अनुवाद हम देखें तो देखो हिंदी में अनुवाद यह होगा इसका कि मनुष्य अभिमान को छोड़ना प्रिय होता है और क्रोध को छोड़ना शोक नहीं करता, कामना को छोड़कर धनवान होना होता है और लाभ को छोड़कर सुखी होता है। बस समझ लीजिए यही आपका हिंदी में अनुवाद। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी बड़े बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रियली, आप लोग अच्छे से इस प्रश्नों को तैयार करना, लगातार मेरे चैनल पे बने रहो, हिंदी के बहुत अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आऊँगा और सारे प्रश्नों को क्लियर करा दूंगा, मेरी गारंटी है, ठीक है। बस आप इन सारे प्रश्नों को याद कर लो अपने दिमाग में और वीडियो को शेयर कर दो। चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।